स्राबस्ती जनपत से बहुत ही दुखत घटना परकास में आई है स्राबस्ती जनपत के हर्दत थाना गिरेंट अंतरगत महरुम मूर्तिहां में बंजारन पुरुआ मजरा पड़ता है जहां पर ठंडी से बचाने के लिए उसकी माने एक मासूम बच्चे को अलाओ के बगल मे चारपाई पर सुला दिया था तीन साल का मासूम बच्चा लुड़क करके उसी अलाओं में गिर गया और जुलस करके यानि जल करके उसकी मौत हो गई घर में उस वक्त कोई नहीं था बताय जा रहा है कि परिवारवरों की लापरवाही से एक तीन साल का मासूम बच्चा ज काफी ठंड थी ठंड से बच्चे को बचाने के लिए उसकी माने अलाओ जलाया था और चारपाई पर बच्चे को सुला दिया था ताकि अलाओ से जो गर्मी आएगी उससे बच्चे को ठंडी नहीं लगी लिगी नहां पर आपको बता दे कि घर के दीपक से ही घर का नाक मौत हो गई घर के लोग बाहर गए हुए थे बात में जब घर के लोग पहुँचे हैं घर के लोगों को पता चला है तो आनन फानन में तीन साल के मासूम बच्चे को हस्पताल में भरती करा गया है लेकिन तब तक उसकी जिन्दगी खतम हो चुकी थी तो बहुत ही बाजा बंध हो कोई खिड़की ना हो वहाँ पर इस तरीके से कौरा या लाओ बिलकुल न जलाएं क्योंकि इससे जहरीली गैस भी निकलती है और कभी कभी आप लोगोंने खबरों में सुना होगा कि जहरीली गैस की वज़े से दम घुटने की वज़े से पूरे परिवार क की मौत हो गई है तो यह जो हासा हुआ है बहुत ही दुख़त इसको कह सकते हैं तीन साल का मासूम बच्चा माने कोशिस किया था कि ठंडी बहुत है तो घर में कवरा जला दिया जाए अलाव जला दिया जाए और बच्चा चार पाई पर लेटा हुआ था जैसे ही वो सब्सक्राइब कहां पर कवरा लगा था जैसे और जाए घर के अंदर थैंब और ये बचाने कोशिच नहीं है तो इसका फर दूर पड़ता है जो बोगए तो दूर है जैसे कूरा धरे रहे हैं तो वही पकल है कपड़ा पकल है तो वही पकल है कपड़ा पकल है